Hello everyone, welcome to my channel EasyWay SR. आज हम करेंगे class six mathematics algebraic expression की exercise-8C, जिसमें हम सीखेंगे Algebraic Expression का एडिशन और Substraction कैसे किया जाता है। आज की वीडियो में हम करेंगे क्वेश्चन फर्स्ट और क्वेश्चन सेकंड। देखो, क्वेश्चन फर्स्ट क्वेश्चन सेकंड करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि कैसे हम Algebraic Expression में का एडिशन और Substraction करते हैं। देखो, एडिशन का मतलब क्या होता है, जोड़ना, और Substraction का मतलब क्या होता है, माइनस करना। देखो, जब Algebraic Expression में जो टर्म होती है, जो हमने exercise 8.2 में या 8b में सीखी है, तो हम क्या करते हैं, जो लाइक टर्म है उनको ऐड किया जाता है। मतलब जो सेम सेम जिनके साथ लेटरल फैक्टर लगे होते हैं, पहले हम उनको ऐड करते हैं। जैसे हम एग्जाम्पल से समझेंगे, जैसे six x y square minus four x y square और एक्स वाई स्क्वेयर है, तो हम क्या करेंगे, पहले इनको ऐड करेंगे। सिक्स एक्स वाई स्क्वेयर plus, ये माइनस का है तो ब्रैकेट लगा के हम माइनस अंदर लिखेंगे, फोर एक्स वाई स्क्वेयर और प्लस एक्स वाई स्क्वेयर, ठीक है। अब देखो इसका क्या बन जाएगा, six x y square minus, जब प्लस और माइनस होते तो हम क्या करते हैं, माइनस का साइन लेते हैं, minus four x y square plus x y square, ठीक है। अब देखो इन सभी में x y square, x y square, x y square common है, तो हम इसके जो ये सिम-, ये लेटरल फैक्टर लगे हुए हैं इनको हम बाहर ले लेंगे और कांस्टेंट टर्म को अंदर लेंगे। देखो six minus four plus one हमने यहाँ ले लिया और एक्स वाई स्क्वेयर में से बाहर कॉमन आ गया। क्यों, जब हम एक्स वाई स्क्वेयर के अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ये सेम आएगा। तो देखो जब से-, पहले हम प्लस प्लस वालों को प्लस करेंगे, सिक्स प्लस वन कितना हो गया सेवन, और सेवन में से फोर को माइनस करेंगे तो कितना आया थ्री एक्स वाई स्क्वेयर। तो फर्स्ट रूल से हमने क्या समझा है कि इसमें एडिशन में हम क्या करते हैं, लाइक टर्म को ऐड करते हैं और उसमें से जो कॉमन आता है उसको बाहर लेते हैं, ठीक है। सेकंड मेथड है हमारा कॉलम मेथड। कॉलम मेथड में क्या किया जाता है, पहले हम इसको पढ़ेंगे। Each expression written in a separate row such that their like term are arranged one below the other in a column. पहले हम क्या करेंगे, जो Algebraic Expression है उसको रो में लिखेंगे और इस तरीके से लिखेंगे कि जो लाइक टर्म है दूसरी लाइक टर्म के नीचे आ जाए, और फिर हम क्या करेंगे, then addition and subtraction of the term is done column wise. देखो कैसे करेंगे, जैसे हम एग्जाम्पल से समझेंगे। पहले फर्स्ट में क्या बताया था कि हम इनको रो वाइज लिखेंगे और इस तरीके से लिखेंगे कि लाइक टर्म लाइक के नीचे आनी चाहिए, सेम सेम टर्म से, सेम एक कॉलम में आनी चाहिए। जैसे पहले हमने लिखा five x square plus seven y minus six Z square, ठीक है। एक का हमने रो बना ली है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि कॉलम में इस तरह अरेंज करेंगे, ये हमारी रो होती है और ये क्या होता है, कॉलम होता है, ठीक है। देखो यहाँ पे सेकंड टर्म क्या है, four y plus three x square है, तो हम इसको four y plus three x square as it is नहीं लिखेंगे। हम क्या करेंगे, पहले एक्स स्क्वेयर के नीचे हम एक्स स्क्वेयर वाली टर्म लिखेंगे जो क्या है, थ्री एक्स स्क्वेयर है, सेकंड जो Algebraic Expression है इसमें। आगे नेक्स्ट टर्म क्या है, सेवन वाई है, मतलब वाई है साथ में, तो हम अब इसके नीचे क्या लिखेंगे, प्लस सेवन वाई। ओके, अगर यहाँ पे माइनस सेवन फोर वाई होता तो यहाँ पे हम माइनस फोर वाई लिखते, बट अब ये दोनों प्लस के हैं तो क्या किया हमने, सेकंड जो मेथड है कॉलम मेथड, उसमें हमें इस तरीके से Algebraic Expression को क्या करना है, अरेंज करना है कि जो लाइक टर्म है वो लाइक टर्म के नीचे ही आ जाए। जैसे थ्री एक्स स्क्वेयर हमने फाइव एक्स स्क्वेयर के नीचे लगा लिखा, क्यों, क्योंकि ऊपर भी एक्स स्क्वेयर था तो उसके नीचे टर्म भी क्या आनी चाहिए, एक्स स्क्वेयर, ठीक है। और जेड नहीं है तो जेड का हम कुछ नहीं लिखेंगे। और लास्ट में फिर क्या करना है, अगर ये क्वेश्चन में दे रखा कि इन दोनों जो Algebraic Expression को ऐड करना है तो हम यहाँ पे ऐड करेंगे। तो फाइव और थ्री कितना हो गया, eight, eight x square, seven और फोर कितना हो गया, प्लस सेवन वाई। देखो जेड में नहीं था तो जेड को हम एज इट इज लिख देंगे, ठीक है। समझ में आया होगा, अगर नहीं आया तो दोबारा से आप इसको पॉज करके देख लेना। थर्ड क्या है इसका मेथड, जो देखो अगर Substraction करना है Algebraic Expression का तो उसमें हमें क्या ध्यान रखना है, जब Substraction किया जाता है Algebraic Expression का तो उसके साइन चेंज हो जाते हैं। वो किस तरीके से चेंज होंगे मैं बताऊंगी। Change the sign of each term of the expression to be subtracted and add it to be expression from which subtraction is to be done. तो इसमें क्या बताया गया है, पहले हम क्या करेंगे कि जिस भी Algebraic Expression को हमें सब्सट्रैक्ट करना है हम उसके साइन को चेंज करेंगे, और साइन को चेंज करने के बाद फिर हम क्या करेंगे, जिस Algebraic Expression में से जो एक्सप्रेशन सब्सट्रैक्ट करना था उसमें हम उसको ऐड कर देंगे, जिसे हम एग्जाम्पल से समझेंगे। क्या दे रखा है, subtract six x y minus four x square minus y square minus two from x square minus three x y plus seven y square plus five. देखो क्या करना है कि ये एक Algebraic Expression है, हम इस Algebraic Expression को सब्सट्रैक्ट करेंगे सेकंड Algebraic Expression में। तो फर्स्ट में क्या बताया गया था, जो हमने Substraction का रूल पढ़ा है, पहले हम जिसमें से सब्सट्रैक्ट करना है उसको लिखेंगे x square minus three x y plus seven y square plus five, ठीक है। और फिर क्या करेंगे हम, जो मतलब सेम लाइक टर्म होगी, लाइक टर्म के नीचे हम लाइक टर्म लिखेंगे। ओके, जैसे पहले एक्स स्क्वायर था तो जो सब्सट्रैक्ट करना है पहले हम वही लिखेंगे और साइन हम साथ में लगाएंगे, minus minus four x square, ठीक है। एक्स वाई है तो एक्स वाई की टर्म लिखेंगे इसके नीचे सिक्स एक्स वाई, ठीक है। वाई स्क्वायर है तो वाई स्क्वायर के माइनस है, जो साइन होगा वही साथ में हमने लिखना है कॉन्स्टेंट टर्म के नीचे कांस्टेंट टर्म, ठीक है। फिर इसने क्या बताया कि जब हम Algebraic Expression का Substraction करते हैं, ये तो हो गया हमारे सेकंड रूल के अकॉर्डिंग कि लाइक टर्म के नीचे लाइक टर्म लिखनी है। अगर Substraction करना है तो फिर हम क्या करेंगे, जिस भी Algebraic जो एक्सप्रेशन उसको सब्सट्रैक्ट करेंगे, हम उसके साइन को चेंज करेंगे। क्यों? चेंज का मतलब क्या है? प्लस का साइन माइनस हो जाएगा और माइनस का साइन प्लस हो जाएगा, ठीक है। देखो यहाँ पे हम Substraction कर रहे हैं तो ये माइनस का साइन प्लस होगा, ये माइनस प्लस का साइन माइनस होगा और ये माइनस वाला प्लस होगा और ये माइनस का प्लस हो जाएगा, ठीक है। मतलब क्या है कि जब Substraction करना होता है तो उस Algebraic Expression के साइन चेंज हो जाते हैं, ठीक है। अब देखो एक्स स्क्वायर भी पॉजिटिव है और फोर x square, x square में हम चार एक्स स्क्वायर को ऐड करेंगे तो कितना बन जाएगा, फाइव एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब देखो माइनस का थ्री एक्स वाई है और माइनस का ही सिक्स एक्स वाई है, प्लस नहीं लेना क्योंकि साइन चेंज हो गया था, क्या लेना है, माइनस सिक्स एक्स वाई, ठीक है। अब देखो थ्री एक्स वाई और माइनस सिक्स एक्स वाई कितना बन गया, माइनस के नाइन एक्स वाई। क्यों? जब साइन सेम होते हैं तो वो ऐड हो जाता है बट साइन वही लगेगा नेगेटिव वाला, ठीक है। अब देखो प्लस सेवन वाई स्क्वायर और प्लस वाई स्क्वायर तो कितना हो गया, eight y square. Okay, plus five plus two कितना आया, प्लस सेवन, ठीक है। तो पहले हमने क्या सीखा है, एडिशन कैसे करना है Algebraic Expression का, Substraction कैसे करना है, लाइक टर्म के नीचे लाइक टर्म लिखनी है और Substraction करना है तो हमें साइन को चेंज करना है। अब हम करेंगे एक्सरसाइज 8.3 का क्वेश्चन फर्स्ट एंड सेकंड। देखो जो फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें क्या कर, करना है, ऐड करने हैं हमें, जो इसके कितने पार्ट हैं, सात आठ पार्ट हैं, उनको मैं सभी को बताऊंगी। देखो add three x and seven x, देखो ऐड करना है दोनों को तो हम क्या लिखेंगे, three x plus seven x, ठीक है। और इसमें से हम x को कॉमन भी ले सकते हैं। जब हम x को कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा, थ्री प्लस सेवन। कॉमन का मतलब है ब्रैकेट से बाहर x लिखना। थ्री में सेवन को ऐड करेंगे तो कितना होगा, टेन एक्स, ठीक है। सेकंड है इसका सेवन वाई माइनस नाइन वाई। देखो ये ऐड करना है, लेकिन ऐड तो करना है बट जो साइन हम वही लगाएंगे, तो क्या करेंगे हम इसमें seven y minus nine y. क्यों? अगर प्लस करोगे तो प्लस ब्रैकेट लगा के हम लिखेंगे माइनस नाइन वाई, तो क्या होगा सेवन वाई प्लस और माइनस है तो माइनस आएगा, माइनस नाइन वाई, वही वाई इसमें से हम कॉमन ले लेंगे सेवन माइनस नाइन वाई, ठीक है। तो देखो अब बड़ा क्या है, नाइन है, नाइन में से हम सेवन को माइनस करेंगे, ठीक है, बड़ा है नाइन और इसमें से हम सेवन को माइनस करेंगे तो बचता है टू, लेकिन ये टू कैसा आएगा, नेगेटिव, तो क्या आंसर आएगा माइनस टू वाई। ओके, मतलब जो साइन बड़े नंबर के साथ होगा वही हमें लिखना है। देखो इसका थर्ड क्वेश्चन क्या है, थर्ड क्वेश्चन है इसका two x y, five x y और है एक्स वाई, इन तीनों टर्म को हमें ऐड करना है, तो क्या लिखेंगे, two x y plus Five x y minus x y, ठीक है। अब देखो इसमें से x y x y x y common आ रहा है तो क्या आएगा, two plus five minus one और बाहर क्या ले लिया हमने, एक्स वाई, ठीक है। मतलब टू एक्स वाई का भी एक्स वाई कॉमन हो गया, फाइव एक्स वाई का एक्स वाई कॉमन हो गया और एक्स वाई, क्योंकि यहाँ माइनस था तो यहाँ पे हम क्या लेंगे, माइनस वन। देखो टू प्लस फाइव कितना हो गया, सेवन, सेवन में से वन को माइनस करेंगे सिक्स, तो आंसर क्या आएगा, सिक्स एक्स वाई, ठीक है। ऐसे ही क्वेश्चन थर्ड है जो इसका, थर्ड क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, थ्री एक्स टू वाई, तो दोनों को ऐड करेंगे, three x plus two y, ठीक है। तो इसका आंसर यही आएगा, क्यों, क्योंकि ना तो थ्री में से एक्स कॉमन आ रहा है और ना टू में से, ठीक है। दोनों का जो लेटरल फैक्टर है दोनों अलग अलग है, तो क्या आएगा, three x plus two y. देखो पार्ट फिफ्थ में हम क्या करेंगे, two x square minus three x square और सेवन एक्स स्क्वेयर को ऐड करना। पहले हम क्या करेंगे, टू एक्स स्क्वेयर जो साइन है वही लगाएंगे, three x square plus seven x square, ठीक है। देखो जो तीनों टर्म है, तीनों टर्म में क्या है बच्चों, एक्स स्क्वेयर है, लेटरल फैक्टर एक्स स्क्वेयर है। तो हम क्या करेंगे, two minus three plus seven को हम लिखेंगे और एक्स स्क्वेयर इसमें से हम कॉमन लेंगे, ठीक है। अब देखो जो प्लस प्लस वाले हैं पहले हम उनको ऐड करेंगे, टू भी प्लस का है और सेवन भी प्लस का है, ठीक है। तो कितना हो गया, नाइन और माइनस थ्री क्या बन गया, एक्स स्क्वेयर। जब नाइन में से थ्री जाएगा तो कितना बचेगा, सिक्स और एक्स स्क्वेयर यही होगा, ठीक है। मतलब हमारा आंसर क्या निकलेगा फिफ्थ पार्ट का, सिक्स एक्स स्क्वेयर। सेवंथ जो सिक्स पार्ट है उसमें क्या है, seven x y z minus five x y z, nine x y z, minus eight x y z, इनको हमें ऐड करना है। तो पहले हम सभी टर्म को ऐड करेंगे, minus five x y z plus nine x y z minus eight x y z, ठीक है। अब देखो जो ये चार टर्म थी, चारों टर्मों में क्या है, एक्स वाई जेड कॉमन है, तो हम बाहर ले लेंगे। जो साइन जिस कांस्टेंट नंबर के साथ लगा है हम वही रखेंगे। Seven minus five x y z था तो माइनस के five plus nine minus eight, और इनका सभी का कॉमन बाहर क्या निकला है, एक्स वाई जेड, ठीक है। कॉमन का मतलब क्या होता है, जो सभी में सेम हो वैल्यू। जब हम एक्स वाई जेड के अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा सेम ऊपर वाली ही टर्म बन के आएगी, ठीक है। अल्जेब्रिक हमारा Algebraic Expression सेम बनेगा ऊपर वाला। तो इसमें भी वही करेंगे, पहले हम प्लस प्लस वालों को ऐड करेंगे, ठीक है। जब हम प्लस प्लस वालों को ऐड करेंगे तो क्या बनेगा, देखो नाइन और सेवन दोनों प्लस के तो कितना बन गया? सिक्सटीन माइनस एट और फाइव दोनों माइनस के हैं, इसलिए हमने माइनस लगाया है। जब दोनों नंबर माइनस में तो वो ऐड होंगे तो कितना होगा? एट और फाइव थर्टीन, ठीक है। और बाहर क्या है? एक्स वाई जेड। देखो सिक्सटीन में से थर्टीन को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? थ्री, प्लस का बचेगा। क्यों? क्योंकि सिक्सटीन क्या है? प्लस का है। ओके, तो क्या आंसर आया? थ्री एक्स वाई जेड। अब देखो जो इसका सेवन्थ पार्ट है क्वेश्चन फर्स्ट का, उसमें क्या करना है? Six a cube minus four a cube ten a cube minus eight a cube को हमें क्या करना है? ऐड करना है। तो पहले हम ऐड करेंगे चारों टर्म को, six a cube minus four a cube plus ten a cube minus eight a cube. तो वही ए क्यूब हम इन सभी जो टर्म है इनमें से कॉमन ले लेंगे। तो जो नंबर है पहले वो लिखेंगे six minus four plus ten minus eight, ये नंबर हमने लिख लिए और ए क्यूब इसमें से क्या आई है? कॉमन। वही पहले हम प्लस प्लस वाले नंबरों को ऐड करेंगे, सिक्स प्लस का है और टेन प्लस का, तो कितना हो गया? सिक्सटीन माइनस माइनस का फोर और माइनस का एट कितना हो गया? माइनस के ट्वेल्व, ठीक है। और क्या है कॉमन? ए की क्यूब। अब देखो सिक्सटीन में से जब हम ट्वेल्व को माइनस करेंगे तो क्या बचेगा? फोर, तो आंसर क्या आएगा? फोर ए क्यूब। इसका जो एट्थ है उसमें हमें क्या, सॉरी सेवन्थ है, उसमें क्या करना है पार्ट में, एक्स का square minus a square minus x square plus two a minus four x square plus four a square, ठीक है। इनका हमें क्या निकालना है, जो सम करना है तीनों चारों टर्म का जो दे रखी है। पहले हम क्या लिखेंगे, x square minus a square, देखो माइनस का five x square plus two a, जो साइन है वही लगाते जाओ, four x square plus four a square, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, एक्स एक्स स्क्वायर वाली टर्म को पहले लिखेंगे। देखो ये एक्स की स्क्वायर की टर्म है, फाइव एक्स स्क्वायर टर्म है, फोर एक्स स्क्वायर टर्म है, इनको लिखेंगे हम x square minus five x square minus four x square, ये हमने लिख लिया। फिर लिखेंगे हम ए स्क्वायर वाली टर्म को, ए स्क्वायर की क्या है, minus a square plus four a square और फिर ए की बच गई वो लिखेंगे टू ए, ठीक है। अब देखो जो ये पहले वाली तीन टर्म है इनमें एक्स स्क्वायर कॉमन आ रहा है, तो क्या बचेगा, one minus five minus four, इसमें से कॉमन आया है एक्स स्क्वायर। अब देखो जो ए स्क्वायर है इसमें से क्या कॉमन आएगा, जब मैं नेगेटिव बाहर ले लूंगी तो कॉमन आएगा वन माइनस के फोर ए स्क्वायर। देखो यहाँ पे माइनस क्यों आया, क्योंकि हमने नेगेटिव बाहर कॉमन लिया है। इस माइनस को जब अंदर लेके जाएंगे हम, माइनस का वन होगा और प्लस का फोर होगा और प्लस क्या होगा, टू ए। अब देखो माइनस फाइव है और माइनस के फोर है तो क्या बच गया, माइनस का नाइन हो गया। उसमें से हम वन को प्लस करेंगे, जब माइनस नाइन में वन प्लस किया जाता तो बचता है माइनस का एट, तो क्या होगा माइनस एट एक्स स्क्वायर, ठीक है। माइनस का साइन, देखो फोर में से वन को माइनस करेंगे तो थ्री बचेगा, बट फोर है नेगेटिव का, माइनस थ्री बचेगा, माइनस थ्री और एक ये माइनस तो प्लस का थ्री ए स्क्वायर और प्लस टू ए, ठीक है, क्या हो गया प्लस टू ए। तो ये हमारा क्या निकला है, इसका आंसर निकल गया, क्या है minus eight square plus three a square plus two a, ठीक है। अगर यहाँ पे टू, सॉरी भाई यहाँ पे टू ए स्क्वायर मिलेगा, टू ए स्क्वायर, ये मैंने से गलती होगी, तो three a square plus two a square, तो आंसर क्या होगा minus eight x square plus के फाइव ए स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे आएगा, जो मैंने इसका क्वेश्चन लिखा उसमें गलती होगी, यहाँ पे आएगा टू ए स्क्वायर, ठीक है। तो आंसर क्या निकला minus eight x square plus five a square, ठीक है। अब हम करेंगे exercise-8C का सेकंड क्वेश्चन, जिसमें क्या है चार पार्ट दे रखे, चारों पार्ट को मैं अच्छे से समझाऊंगी। अगर ना समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में डाल देना, मैं दोबारा से करवाऊंगी। आप वीडियो को बार-बार देखोगे तो ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ जाएंगे। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। एट द फॉलोइंग, अब देखो हमने पीछे भी एडिशन पढ़ा है, उनमें तो हमने सेम सेम वैल्यू वाले का एडिशन करा है, लेकिन यहाँ पे क्या है वेरिएबल अलग अलग है, जैसे एक्स वाई जेड ये है, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन है जैसे x minus three y minus two z, उसमें ऐड करना है five x plus seven y minus z minus seven x minus two y plus four z, ठीक है। मतलब इन तीनों जो रो और कॉलम वाइज देख के हमें इनका एडिशन करना है Algebraic Expression का। देखो माइनस का सेवन एक्स है, पहले हम क्या करेंगे प्लस प्लस वालों को ऐड करेंगे, एक्स प्लस का फाइव एक्स प्लस का तो कितना बन गया सिक्स एक्स, उसमें से माइनस करेंगे हम सेवन एक्स को, इसको तो क्या बचेगा माइनस का एक्स, ठीक है। ऐसे ही माइनस का थ्री वाई प्लस का सेवन वाई माइनस का टू वाई, पहले हम माइनस माइनस वालों को प्लस करेंगे, माइनस थ्री माइनस टू तो क्या बच गया माइनस फाइव वाई, और एक है प्लस का सेवन वाई। देखो प्लस के सेवन वाई में से माइनस का फाइव वाई गया तो कितना बच गया प्लस का टू वाई, ठीक है। अगर आप ऐसे काउंट करने में पजल हो रहे हो तो एक तरफ रफ वो करके भी कर सकते हो, जैसे रफ में क्या करेंगे two z minus z plus four z, ठीक है। इसमें देखो minus two z minus z तो क्या हो गया माइनस थ्री जेड प्लस का फोर जेड, फोर जेड में से थ्री जेड गया तो क्या बच गया प्लस का जेड, प्लस का जेड क्यों बचा है क्योंकि फोर बड़ा है और इसका साइन पॉजिटिव है, ठीक है। ऐसे ही सेकंड क्वेश्चन है, पार्ट जो क्वेश्चन सेकंड का m square minus four m plus five minus का two m plus six m minus six minus m square minus two m minus seven, ठीक है। पहले हमें क्या करना है इनको ऐड करना है, ठीक है। अब देखो एम स्क्वायर Minus two m minus m square. पहले मैं इस कॉलम को क्या कर रही हूँ, सोल्व कर रही हूँ। देखो m square minus two two m square और है माइनस का एम स्क्वेयर। अब हम देखेंगे पहले हम माइनस माइनस वालों को जोड़ेंगे, m square minus three m square बन गया। अब देखो थ्री एम स्क्वेयर में से एक एम स्क्वेयर को माइनस करेंगे तो क्या बचेगा, माइनस का टू एम स्क्वेयर, ठीक है। सेकंड जो कॉलम है उसमें क्या क्या है, फोर एम प्लस का सिक्स एम माइनस का टू एम, ठीक है। तो देखो माइनस का फोर एम और माइनस का टू एम तो क्या बच गया, minus six m plus six m, तो दोनों प्लस और माइनस तो कैंसिल हो गया, बच गया जीरो। जीरो चाहे हम लिखें या ना लिखें सेम है। लास्ट में है constant number five x mine sorry five minus six minus के सेवन। देखो नेगेटिव और पॉजिटिव इनको हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे। जो नेगेटिव नेगेटिव वाले हैं उनको हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे, और प्लस है फाइव तो क्या होगा, फाइव माइनस थर्टीन, ठीक है। तो देखो जब थर्टीन में से फाइव को माइनस करेंगे, थर्टीन क्या है, नेगेटिव का है और फाइव है पॉजिटिव का, तो क्या बचेगा, माइनस एट। तो यहाँ पे क्या आएगा, माइनस एट। थर्ड पार्ट में क्या करना है, two x square minus three x y plus y square, इसमें ऐड करेंगे minus seven x square minus five x y minus two y square, ठीक है। और साथ में ऐड करना है four x square plus x y minus six y square. पहले वही करना, पहले हम इस कॉलम को सोल्व करेंगे, मतलब सेपरेट सेपरेट सोल्व करके देखेंगे। जैसे फर्स्ट में क्या क्या दे रखा है, टू एक्स स्क्वेयर माइनस का सेवन एक्स स्क्वेयर और प्लस का फोर। देखो जैसे हम एडिशन करते हैं सेम वही करना है, बस इसमें क्या है लेटरल फैक्टर को साथ में लगाना है, ठीक है। देखो क्या है, टू एक्स स्क्वेयर और फोर एक्स स्क्वेयर दोनों पॉजिटिव, तो क्या बन गया सिक्स एक्स स्क्वेयर माइनस का seven x square. Seven negative है और सिक्स पॉजिटिव, तो सेवन में से सिक्स क्या माइनस वन बच गया, तो क्या है माइनस वन एक्स स्क्वेयर या माइनस एक्स स्क्वेयर भी लिख सकते हैं। सेकंड में क्या है देखो minus three x y minus five x y और प्लस एक्स वाई। पहले हम माइनस माइनस वालों को प्लस करेंगे, कितना बच गया थ्री और फाइव एट एक्स वाई, उसमें हम ऐड करेंगे माइनस एट एक्स वाई में जब हम ऐड करते हैं एक्स वाई तो नेगेटिव है एट, उसमें से वन माइनस करेंगे तो माइनस का सेवन एक्स वाई बचेगा, ठीक है। लास्ट में क्या है, y square minus two y square minus six y square. पहले नेगेटिव नेगेटिव वालों को ऐड करेंगे तो क्या बन गया माइनस का eight y square plus y square, क्या बना है minus eight y square plus y square, तो क्या बन गया इसमें से माइनस का सेवन वाई स्क्वेयर, ठीक है। मतलब जैसे हम सिंपल एडिशन सब्सट्रैक्शन करते हैं वैसे ही करना है, बस हमें ध्यान देना है कि पहले पॉजिटिव पॉजिटिव वालों को ऐड करो, नेगेटिव नेगेटिव वालों को, फिर देखो कौन सा बड़ा है, जिस जो बड़ा नंबर होगा जो साइन उसके साथ होगा वही साइन हमें लगाना है।
लास्ट पार्ट है फोर्थ क्वेश्चन सेकंड का, क्या है वो आज की वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन है। जो बचे हुए क्वेश्चन है उनको भी हम ऐसे ही सेपरेट सेपरेट पार्ट में सोल्व करेंगे। पहले हम इनको ऐड करेंगे, क्या क्या, four x y minus five x y minus two x y. देखो पहले मैंने क्या बोला, नेगेटिव वाले ज़्यादा हैं तो इनको जोड़ो। फाइव और टू क्या हो गया, माइनस का सेवन एक्स वाई और प्लस में क्या है फोर एक्स वाई, ठीक है, minus seven x y plus four x y. देखो सेवन और फोर प्लस नहीं करना क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव है, एक नेगेटिव का एक प्लस का, तो क्या बचेगा थ्री एक्स वाई, लेकिन साइन क्या आएगा नेगेटिव, क्योंकि सेवन नंबर बड़ा है तो इसका साइन नेगेटिव है, तो क्या बनेगा थ्री एक्स वाई। लास्ट में जो बीच वाला है कॉलम, इसमें क्या करेंगे हम, five y z plus two y z minus three y z. पहले माइनस माइनस वालों को ऐड कर लो क्योंकि दो टर्म नेगेटिव की है, फाइव और थ्री एट हो गया लेकिन नेगेटिव आएगा माइनस एट वाई जेड, ठीक है, और प्लस क्या है टू वाई जेड। नेगेटिव एट है और टू प्लस का है तो एट में से टू को माइनस करेंगे सिक्स बचेगा, बट वो नेगेटिव का आएगा, क्या आएगा सिक्स वाई जेड। अब देखो लास्ट वाला कॉलम है, इसमें भी पॉजिटिव की दो टर्म है, पहले पॉजिटिव वालों को ऐड करो, y z plus three y z, एक ये वाई जेड एक थ्री वाई जेड, तो क्या बन गया फोर वाई सॉरी एक्स बन गया, ठीक है, जेड एक्स बन गया। देखो एक तो जेड एक्स ये था और तीन जेड एक्स ये थे, तो क्या बन गए चार जेड एक्स माइनस का सेवन जेड एक्स, ठीक है। देखो चार फोर है प्लस का, सेवन है माइनस का, तो ये दोनों नेगेटिव होंगे, माइनस होंगे, सेवन में से फोर गया थ्री जेड एक्स बच गया, लेकिन कैसा बचेगा नेगेटिव का, क्योंकि सेवन नंबर क्या है नेगेटिव है, तो क्या आएगा माइनस थ्री जेड एक्स, ठीक है। तो आज हमने सीखे हैं exercise-8C के क्वेश्चन फर्स्ट और सेकंड, मतलब एडिशन करना Algebraic Expression का। उम्मीद है कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए ताकि मैं आगे जो और वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching.